Hello, welcome to Ken Studies. Science NCERT class six में आज हम चैप्टर नंबर 14 देखेंगे। आज का जो टॉपिक है वो वाटर है। देखो वाटर आपका जो है इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स है और ये जो है ये आपका नेचुरल अवस्था में देखोगे डिफरेंट फॉर्म में आपका तीनों अवस्था में पाया जाता है, सॉलिड, लिक्विड और गैस। इनफैक्ट देखोगे कि जो भी है, अब मान के चलो सॉलिड में जो पोल है, पोल में या फिर हिमालय है और बहुत सारे माउंटेन हैं तो उसमें हमेशा पाया जाता है। लिक्विड फॉर्म में water, without water you can not survive. Gas form में आप देखोगे वाटर वेपर, ठीक है। और एक क्वेश्चन अभी देखोगे असिस्टेंट कमांडेंट 2020 में आया था कि ट्रिपल पॉइंट क्या होता है। ट्रिपल पॉइंट, तो ट्रिपल पॉइंट एक ऐसा पॉइंट है जहां सॉलिड, लिक्विड, गैस तीनों पाया जाता है, ठीक है। तो सॉलिड, लिक्विड, गैस और सॉलिड से डायरेक्ट जो गैस में कन्वर्ट होता है उसको सब्लिमेशन कहते हैं। ये भी आपका एग्जाम में डिफरेंट टाइम में पूछा जाता है। तो जो वाटर है आपका, वाटर इसमें जो पढ़ना है आपका सॉलिड, लिक्विड और गैस। तो सॉलिड आपका देखोगे कि पोलर फॉर्म में हमेशा ये रहता है, पोल में अंटार्कटिका और आर्कटिक, वो फिर हिमालयाज वगैरह में और बहुत सारे दुनिया के हर कॉन्टिनेंट में जो भी हाईएस्ट हाई पीक है उसमें से पाए जाते हैं। लिक्विड आप हमेशा देखते हुई हो, गैस वाटर वेपर जो होता है, ठीक है। और एक ट्रिपल पॉइंट ऐसा पॉइंट होता है जिस पर जो कोई भी मटेरियल है वो लिक्विड, सॉलिड, लिक्विड और गैस तीनों में पाया जाता है। अब देखोगे वो वाटर है तो वाटर तीनों में पाया जाता है, लेकिन आयरन है, आयरन क्या है मैक्सिमम जगह आपको सॉलिड में पाया जाएगा, सॉलिड अवस्था में। अब नेचुरल रूप से आपको लिक्विड वगैरह में, लिक्विड अवस्था में या सॉलिड अवस्था में, लिक, सॉरी लिक्विड अवस्था में क्या है, पृथ्वी के अंदर बहुत जगह पाया जाता है, बहुत टेम्परेचर हाई के कारण। तो यहाँ देखो जो ये कीवर्ड्स हैं इस चैप्टर में, क्लाउड्स, तो क्लाउड्स फॉर्मेशन आपको देखो एक वाटर साइकिल दिया हुआ है, तो वाटर साइकिल, क्लाउड फॉर्मेशन, तो आपका क्लाउड फॉर्मेशन किस ढंग से होता है वो आपको पढ़ना है। क्लाउड फॉर्म होता है और वाटर साइकिल मेंटेन रहता है। कंडेंसेशन, कंडेंस हो जा, कंडेंसेशन आपका जो बारिश वगैरह होता है तो वो उस सब में कंडेंसेशन एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। ड्राउट, यदि बारिश नहीं हो रहा है, वाटर का कमी जो हो रहा है तो वो ड्राउट है। इवोपोरेशन, इवोपोरेशन आपका जो होता है ना कि इवेपोरेट, जैसे तालाब वगैरह से लेकर के जो भी है या नेचुरल रूप में तालाब, नदी, झील वगैरह से इवेपोरेट वाटर होते रहता है, बाष्पीकृत होते रहता है। फ्लड, फ्लड जो क्या है, किसी एरिया में बहुत अधिक पानी पड़ जा रहा है तो वो फ्लड का सिचुएशन हो जाता है। उसके बाद ग्राउंड वाटर, ग्राउंड वाटर क्या है, देखो जब आगे की कक्षा में ट्वेल्थ वाले में जब ट्वेल्थ क्लास का ज्योग्राफी पढ़ोगे या और आपका पहले भी पढ़ोगे नाइन्थ वगैरह में भी आएगा, तो उसमें जो क्या है कि जो जितना भी पृथ्वी पर वाटर है तो 97% वाटर क्या है, ओशन में है, और वो यूज करने लायक, डायरेक्ट रूप में यूज करने लायक नहीं है। जो 3% वाटर बचे, यानी कि जो 97% है ओशियन वाटर है, सॉल्टी वाटर है, उसका यूज डायरेक्ट नहीं कर सकते हैं। 3% ही वाटर है, हम उसको यूज करते हैं। उस 3% में भी एक तरह से 2% जो है आपका टू प्लस परसेंट जो है आइस कैप में ये जो पड़ा हुआ है, जो डिफरेंट पोलर रीजन में। और फिर उसके बाद यदि देखोगे तो हमारे जो ग्राउंड वाटर है, तो ग्राउंड वाटर अच्छा खासा है। फिर उसके बाद देखोगे कि रिवर्स में पाए जाते हैं, फिर एटमॉस्फेयर में पाए जाते हैं, लेक्स वगैरह में पाए जाते हैं, ये सारे जगहों में पाए जाते हैं। तो ग्राउंड वाटर जो है वो एक इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट है। और ग्रेजुअली देखोगे आज के डेट में जो है कि अधिक एक्सप्लॉयटेशन के कारण जो बहुत सारे एरिया में ग्राउंड वाटर का लेयर बहुत नीचे चला गया। हेल, हेल जो होता है क्या होता है ना कि जैसे देखो नॉर्मल रेन होता है तो एक तरह से इसको सॉलिड रेन कह सकते हो, सॉलिड रेन। अब इतने बड़े बड़े मान के चलो बारिश की बूंदें जो क्या होती है बहुत छोटी छोटी, लेकिन बहुत बार देखोगे कि बड़े बड़े आइस के क्यू, आइस के जो टुकड़े होते हैं वो गिरते हैं और वो हैवी मोशन से गिरते हैं। यदि उससे बहुत बार बहुत लोगों की डेथ भी हो जाती है, बड़े बड़े पत्थर टाइप का गिरते हैं वो काफी, एक तो आ, मास होता है उसमें, उसके बाद जो इतने स्पीड में गिरते हैं तो वो उसको हेल कहते हैं, यानी इसको सॉलिड रेन भी कहते हैं। ओशन आप जान रहे हो कि दुनिया की जो फोर जो है बड़े ओशन है आपका पैसिफिक ओशन लार्जेस्ट है, उसके बाद आपका पैसिफिक के बाद अटलांटिक है, उसके बाद ओशन ये इंडियन ओशन है, उसके बाद आर्कटिक ओशन है। तो ये ओशन है, ओशन में मेजॉरिटी 97% जो वाटर है वो ओशन में है। और एक चीज़ देखना कि भले ओशन का डिफरेंट डिफरेंट नेम है आपका, पैसिफिक, अटलांटिक, इंडियन और आर्कटिक, फिर एंटार्क्टिक भी है, फिर आपका सी है जैसा Mediterranean Sea, Bay of Bengal और अरेबियन सी, तो वो से भी सी भी हैं। तो उसमें से क्या है कि 97% जो वाटर है वो उसी में कंसंट्रेट है। रेन वाटर हार्वेस्टिंग आज की डेट में देखोगे कि बहुत सारे जो गवर्नमेंट बिल्डिंग बन रहे हैं और इनफैक्ट जो बहुत सारे एरिया में बिल्डिंग इस ढंग से बनाए जाते हैं कि रेन वाटर को हार्वेस्ट किया जा सके, यानी कि उसको बचा करके रखा जा सके। जैसे मैं एक समय सिलचर में था तो वहाँ रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम हम लोग का था, तो क्या है कि कभी-कभी ना पानी गर्मी के समय में नहीं आती थी, लेकिन उस समय मई के महीने में बारिश होती थी, तो हम लोग क्या है वाटर को संग्रहित उसको करके रखते थे ताकि उसको हम यूज कर सकें। स्नो, स्नो आप जो है आपने आइदर स्नोफॉल कुछ लोगों ने भी लाइफ में एक्सपीरियंस किया होगा, यदि स्नोफ्लो फ्लो स्नोफॉल नहीं एक्सपीरियंस किया है तो एटलीस्ट स्नो जैसे शिमला, मनाली और ये सब जगहों में, या गुलमर्ग जो भी कश्मीर गए हो, या फिर उत्तराखंड या फिर हिमाचल प्रदेश, सिक्किम वगैरह बहुत जगह, तो आपने स्नो को महसूस किया।
वाटर वेपर, तो वाटर वेपर जो है वो वाटर साइकिल में एक वाटर वेपर वो इंपॉर्टेंट कंस्टिट्यूएंट है और वाटर साइकिल इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है। ये चैप्टर का समरी है कि water is essential for life, obviously है, without water you can not survive ना। Water vapour gets added to air by evaporation and transpiration, ठीक है, ट्रांसपायरेशन ये सांस वगैरह ये पेड़ पौधों के, अ, प-, पत्तियों के थ्रू ये होते हैं। The water vapor in the air condenses to form tiny droplets of water which appears as clouds. Many tiny water droplets come together and fall down as rain, snow or hail. ठीक है, तो कभी या तो डायरेक्ट है लिक्विड के फॉर्म में तो रेन, स्नो देखोगे कि धीरे धीरे एटलीस्ट आपने नहीं, अ, रियल में स्नोफॉल नहीं देखा तो मूवी वगैरह में देखोगे, और हेल, हेल ये जो होता है वो डेंजरस होता है, उसको सॉलिड आप रेन कहते हैं। Rain, hail and snow replenish water in river, lakes, ponds, wells and soil. The circulation of water between ocean and land is known as water cycle. और वाटर साइकिल जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है। Excessive rain may cause floods while lack of it for long period may cause droughts. The amount of usable water on earth is limited, so it's, uh, it needs to be used carefully. ये बहुत इसको 3% के आसपास ही है और 3% भी है तो वो डिफरेंट फॉर्म में है, तो हमें उसे प्रॉपर तरीका से बचा करके यूज करना चाहिए। तो ये वाटर जो है वो आपका बहुत इंपॉर्टेंट, अ, टॉपिक है और उसको हम कमिंग डेज में भी और जगहों पर देखेंगे। ठीक है, तो ओके, थैंक यू।